नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस निचोर्श सोमवार शाम साथ बजे तकी हेडलाइन्स पर डालते हैं एक नजर 2019 के लोगसभा चुनावों को लेकर पूर्वित्यमंत्री पी चिदंब्रम ने एक बड़ा खुलासा किया है पी चिदंब्रम ने कहा है कि 2019 के लोगसभा चुनाव में कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी पीम पत के उमीदवार नहीं होंगे चिदंब्रम के इस बयान से एक बड़ फिर राजणीती गर्मा गई है और माना जा रहा है कि महागडबंदन के लिए शेत्रिय दलो को लुभाने के लिए कॉंग्रेस ने ये फैसला किया है केरण की नंसे दुशकर्म के मामले में मुख्य गवा की संदिक थालत में मौत हो गई है सोमवर सुभव फादर कटुथारा का शव जलंदर के सेंट पॉल चर्च में मिला 62 साल के कटुथारा के परिवार वालों का आरोप है कि फादर को जान से मारने की कई दिनों से धमकिया मिल रही थी दिल्डी के फाइफ सार होटल में गुंडा गर्दी करने के मामले में आशीश पांडे को कोट ने 14 दिन की नयाये खिरासत में भेज दिया है आशीश पांडे पर पिस्तॉल लेराने और जान से मार देने की धमकी का आरोप है आशीश पांडे की रिमांड अवधी शुक्रवार को खत्म हो गई थी जिस पर कोट ने उसकी जमानत याचिका खारच कर उसे सोमवार तक के लिए जेल भेज दिया था लेकिन पट्याला हाउस कोट ने आशीश को न्याये खिरासत में भेज दिया है उंदर प्रदेश के विधान परिशत सभापती रमेश यादव के बेटे की हत्या के मामले में मा मीरा यादव को गिरफतार कर लिया गया है यूपी पुलिस ने दावा किया है कि अभिजीत की माम मीरा यादव ने चुन्नी से गला घोट कर अभिजीत की हत्या कर दी है दरसल पोस्मॉटम की रिपोर्ट में अभिजीत यादव की गला घोट कर हत्या कर देने का खुलासा है 9 वार शाम 7 बचे तक की हेडलाइन्स में सिर्फ इतना ही बागी खबरों के लिए बने रहे हैं हिंदी.firstvos.com के साथ